नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है कि लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन को एक बड़ा झटका लगता हुआ नजर आ रहा है, जहां नीतीश कुमार ने पहले से ही बगावत कर दी और इंडिया गठबंधन से अपना नाता तोड़ दिया, तो वहीं अब उत्तर प्रदेश में भी एक बड़ा झटका इंडिया गठबंधन, Samajwadi Party, कांग्रेस पार्टी को लगता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल लोकसभा चुनाव में बीजेपी की हैट्रिक रोकने की तैयारी में जुटे इंडिया गठबंधन को एक और बड़ा झटका तब लगता है जब jayant chaudhary को बीजेपी की तरफ से ऑफर दिया जाता है। दरअसल jayant chaudhary बीजेपी के साथ गठबंधन में शामिल हो सकते हैं, इसके मायने निकाले जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो बीजेपी ने यूपी में RLD को चार लोकसभा सीटों का ऑफर दिया है। इसके बाद चर्चा तेज है कि RLD और Samajwadi Party का गठबंधन टूट सकता है। सूत्रों के मुताबिक बीजेपी ने जो चार सीटें RLD को ऑफर की हैं उनमें कैराना, बागपत, मथुरा और अमरोहा शामिल है। वहीं Samajwadi Party चाहती थी कि उसके उम्मीदवार मुजफ्फरनगर, कैराना, बिजनौर लोकसभा सीटों पर RLD के सिंबल पर चुनाव लड़े। इसके चलते RLD और सपा गठबंधन में टूट के कारण बनते दिख रहे हैं। बता दें कि काफी पहले ही jayant chaudhary और अखिलेश यादव की लखनऊ में हुई मुलाकात के बाद सात सीटों पर डील हो गई थी। इन सात सीटों में बागपत, मुजफ्फरनगर, कैराना, मथुरा और हाथरस तो तय है, लेकिन दो सीटों पर अभी भी नाम को लेकर संशय बना हुआ था। अभी यही नहीं हो पा रहा है कि मेरठ, बिजनौर, अमरोहा, नगीना और फतेहपुर सीकरी में से कौन सी और दो सीटें RLD को दी जाएंगी। और इसी बीच में भारतीय जनता पार्टी उन्हें एक बड़ा ऑफर दे देती है। अभी यही देखना काफी दिलचस्प होने वाला है कि क्या Samajwadi Party से यहां पर अनबन jayant chaudhary की नजर आएगी, क्या अखिलेश यादव को छोड़कर अब भाजपा में शामिल होते हुए नजर आएंगे jayant chaudhary, क्या एनडीए के साथ यहां पर मिल जाएंगे jayant chaudhary, क्योंकि उन्हें चार सीटों का ऑफर दिया जा रहा है।